इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है। आम तोर पर कभी जब कोई प्राकृतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है। लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था, तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे, जितने आज कोरोना की इस बिमारी से हैं। पिछले दो महने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे, कोरोना वाइरस से जुड़ी चिन्ताजनक खबरें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डट कर मुकाबला किया है। सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है। लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है, ऐसा लग रहा है, जैसे हम संकर से बचे हुए है। ऐसा लगता है, सब ठीक है। वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है। इसलिए प्रतेग भरत्सका सजग रहना, सतक रहना बहुत आवश्यक है। साथियों, आपसे मैंने जब भी, जो भी मांगा है, मुझे कभी भी देश वाश्यों ने निराश नहीं किया है। ये आपके आशिरवात की ताकत है, कि हम सम मिल करके अपने नरधारित लक्षों के तरफ आगे बढ़ रहे हैं, प्रयास सफल भी होते हैं। आज, मैं आप सभी देश वाश्यों से, एक सो तीस करोर देश वाश्यों से, आप सब से कुछ मांगने आया हूं। मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए, आपका आने वाला कुछ समय चाहिए। मेरे पैरे देश वाश्यों, अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए, कोई निश्चित उपाएं नहीं सुझा सका है। और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है। ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़नी बहुत स्वाभाविक है। दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाईरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है। वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है। इन देशों में सुरुवाती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है। इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है। हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनों ने आवशक निर्ड़े भी किये। और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है। और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है। भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनशिल देश हैं। और हम जैसे देश पर करोणा का यह संकट सामाने बात नहीं है। आज जब बड़े बड़े और विक्सित देशों में हम इस वैस्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं। तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यह मानना गलत है। और इसलिए इस वैस्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमूग बातों की आवशक्ता है। पहला संकल्प और दूसरा संयम। संकल्प और संयम। आज 130 करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा। कि हम इस वैस्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते। अपने कर्तव्यका पालन करेंगे। केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे। आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकर्मित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संकर्मित होने से बचाएंगे। साथियों, इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है, हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ, हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ। ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है, तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है। इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है, वो है संयम। और संयम का तरीका क्या है? बीड से बचना, घर से बाहर निकलने से बचना, आजकल जिसे सोश्यल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है? कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोश्यल डिस्टंसिंग ये बहुती जादा आवशक है और कारगर भी है। हमारा संकल्प और संयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है। और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं, आपको कुछ नहीं होगा, आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे, सरकोपर जाते रहेंगे, और कोरोना से बचे रहेंगे, मैं समझता हूँ ये सोच सही नहीं है। ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे। इसलिए मेरा सभी देशवासियों से ये आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बहार निकलें। जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें। जो सरकारी सेवाओं में हैं, अस्पताल से जुड़े हैं, जनप्रतिनी दी हैं, जो मिडिया कर्मी हैं, इनकी सक्रियता तो आवशक है। लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को, खुद को बाकी भीड़भार से, बाकी समारों से आइसोलेट कर लेना चाहिए। मेरा एक और आग्रह है, कि हमारे परिवार में, जो भी सीनियर सिटिजन्स हो, 60-65 वर्स की आईू के उपर के व्यक्ति हो, वो आने वाले कुछ सब्ता तक, घर से बाहर न निकलें। मैं फिर से आग्रह करता हूँ, 60-65 से उपर की आईू वाले, हमारे सभी परिवार के जन्द, घर से बाहर न निकलें। हो सकता है कि वर्तमान पीडी पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं जो जब छोटा था, उस समय हम अनुभव करते थे, उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी, तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था, शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था, लाइट बंद रखी जाती थी, लोग रात भर चौकी करते थे, और युद्ध नहों तो भी, साल में एक दो भार तो, वहां के जो नगरपाली काएं होती थी, वो जागुरू को करके, ये ब्लेक आउट का दिल भी करवाती थी, लोगों का आदत बनी रहें, इसके लिए प्रयास करती थी, और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूं, ये हैं जनता कर्फ्यू, जनता कर्फ्यू, यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू, इस रभी बार, यानि दो दिन के बाद, 22 मार्च को, 22 मार्च रभी बार को, सुबह 7 बजे से, रात 9 बजे तक, सभी देशवास्यों को, जनता कर्फ्यू का पालन करना है, इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान, कोई भी नागरीक, गरों से बाहर न निकले, न सडक पे जाए, न महले में या सोसाइटी में एकट्रे हो, अपने घरों में ही रहे, हाँ, जो आवशक सेवाँ से जुड़े हुए हैं, उनको तो जाना ही पड़ेगा, जो कि उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है, लेकिन एक नागरीक के नाते, न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं, साथियों 22 मार्च को हमारा ये प्रयास, हमारे आत्मसयम, देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का, एक मजबूत प्रतीक होगा, 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता, इसके अनुभव, हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे, मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा, कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें, हमारे देश में कई संगठन है, NCC है, NSS है, कई वा संगठन है, Civil Society है, खेलकुत के संगठन है, कई प्रकार के संगठन है, धार्मिक संगठन है, सामाजिक संगठन है, सब कोई, सब से मैं अनुरूद करूँगा, कि अभी से लेकर, रविबार तक, इस जनता कर्फ्यू का संदेश, लोगों तक पहुँचाएं, लोगों को जागरुख करें, आप ये भी कर सकते हर दिन, दस नए लोगों को फोन करके, आप, इस वैश्विक महामारी के समन्द में, नागरिक को करने वाले काम, जनता कर्फ्यू की बात, उनको समझाएं, उनको बताएं, मेरे प्यारे देश्वासियों, ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे, हमारे लिए, भारत के लिए, एक कसोटी की तरह होगा, ये कौरोना जैसी, वैश्विक महामारी के ख़़ाब, लड़ाएं के लिए, भारत किता तयार है, ये देखने, और परेखने का भी समय है, आपके इन प्रयासों के बीच, जनता कर्फ्यू के दिन, 22 मार्च को, रविवार को ही, मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूं, साथियों, पिछले दो महनों से, लाखों लोग, अस्पतालों में, एरपोर्ट पर, दप्तरों में, सहर की गलियों में, दिन, रात, काम में जुटे हुए हैं, चाहे डॉक्टर हो, नर्सीज हो, हस्पिटल का स्टाफ हो, सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो, एरलाइन्स के करमचारी हो, सरकारी करमचारी हो, पुलिस करमी हो, मीडिया करमी हो, रेलवे, बस, आटो रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो, होम डिलिवरी करने वाले लोग हो, ये लोग, अपनी परवा न करते हुए, दूसरों की सेवा में लगे हुए हैं, आज की परिस्तितियां देखे, तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकती, आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं, बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं, हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं, ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं, देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का, संगठनों का, कृतग्या है, मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें, और दन्यवाद अर्पित करने का तरीका भी देश के एक-एक व्यक्ति को जोड़ सकता है, रविवार को, यहने जन्ता करिफ्यू के दीन, शाम को ठिक पांच बजे, हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर, या बालकनी में, या खीडकियों के सामने खड़े होकर, पांच मिनिट तक, रविवार को, शाम को पांच बजे, पांच मिनिट तक, ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें, और आभार कैसे व्यक्त करेंगे, ताली बजा करके, थाली बजा करके, गंटी बजा करके, हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें, उनका होसला बढ़ाएं, उनको सल्यूट करें, पूरे देश के स्थानिय प्रसाशन से भी, मेरा आग्रह है, कि 22 मार को पांच बजे, साहरन की आवाज से, इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाएं, सेवा, पर्मो, धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले, ऐसे देशवास्यों के लिए, हमें पूरी स्रद्धा के साथ, अपने भाव व्यक्त करने चाहिए, साथियों, संकट के इस सबय में, आपको ये भी ध्यान रखना है, कि हमारी आवशक सेवाओं पर, हमारे हॉस्पिटलों पर, दबाव बढ़ना नहीं चाहिए, ताकि हमारी हॉस्पिटल की व्यवस्थाओं को, हमारे डॉक्टरों को, हमारे पैरामेडिकल स्टाप को, इस महमरी के लिए, प्रात्फिक्ता देने की सुविदा बने, और इसलिए, मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है, कि रूटिंग चेवकप के लिए, अस्पताल जाने की, हमारी जो भी आदत रही हो, उससे बचना चाहिए, जितना बच सके बचना चाहिए, आपको बहुत जरूरी लग रहा हो, तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर, आपके फैमिली डॉक्टर, या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो, उनसे फोन कर, फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले, अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक न हो, ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है, तो मेरा आगर हैं कि इसे भी आगे बढ़वा दें, एक महिना बयात की तारीख ले दें, साथियों, इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है, कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए, सरकार ने भारत सरकार के वित्वमत्री के नेतरूत में, फाइनास मिनिस्टर के नेतरूत में, सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकोनॉमिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैस्टा लिया है, ये टास्पोर्स साहरे स्टेक होलडर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिती का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी ये टास्पोर्स ये भी सुनिस्टित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाए जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्क, नीम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षती पहुँचाए दी है संकर के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आएवर्क से भी आगरह है कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दपतर ना आप आएं आपके घर ना आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्चक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं कि ये सप्लाए कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाएं आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान दूपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग ये कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महिनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि अपने कर्तवियों का अपने दाईत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अफ्वाओं का वातावरन भी प्यादा होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देशवाचियों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियों हमें अभी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथ्विक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे पैरे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का परवा आ रहा है यह शक्ति उपासना का परवा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बड़े इस संकल्प को ले करके आवश्वक सहियम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूंगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आग्रह करूंगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद